इसके जनोन मुखी मुख्यमंत्री श्री कमलनाथ ने भोपाल शहर में मेट्रो रेल सेवा लाने का महतुपूर निरन लिया है। कमलनाथ सरकार की इस दूरदर्शी योजना से निश्चिती भोपाल का शहरी लोग परिवहन तेज, आराम दायक और व्यवस्थित बनेगा। भोपाल मेट्रो के प्रथम चरण में दो कोरिडॉर विक्सित होंगे। परपल कोरिडॉर 14.99 किलोमीटर और रेट कोरिडॉर 12.88 क किलोमीटर लंबा होगा। परपल कोरिडॉर जो पहले करोन से लेकर एंज तक बनाया जाना तह था, अब उसे मान्मिय मुख्यमंत्री जी की मन्शा के अनुरूप एरपोर्ट तक बढ़ाया जा रहा है। इस रूट के मुख्य स्टेशन, डी आई जी बंगला, बोगदाप एमपी नगर एवं हभीगण स्टेशनों के साथ कुल 16 स्टेशनों का निर्मान और विकास किया जाएगा। परपल कोरिडॉर पर मेट्रो रेल नादरा बस स्टैंड से भोपाल रेल्वे स्टेशन होती हुई 1.79 किलोमेटर की दूरी भूमिगत तय करेगी, जबकि 13.2 किलो एलिवेटेड रहेगा। रेट कोरिडॉर शेहर के दक्षिन पस्टिम में भदबदा से होकर मुखिस्थानों, जबाहर चौक, रोशनपुरा, लेली टौकीज, पुल बोगदा एवं गुविनपुरा को जोडते हुए पूर्व में रतनागिरी तिरयाहे के मद्ध चलेगी जिसमें कुल 14 स्टेशन समाहित होंगे। लगभग 12.88 किलोमीटर लंबे इस कोरिडॉर पर मेट्रो रेल एलिवेटेड चलेगी। भोपाल मेट्रो कोरिडॉर के साथ TOD जानी Transit Oriented Development को भी एक नई दिशा मिलेगी जो स्मार्ट सिटी भोपाल के लिए लाबकारी सावित होग और रोड अक्सिडेंट, प्रदूशन सहित, बाधित याताया जैसी समस्याओं से निजात मिलेगी। नई तकनीकों और आधुनिकी करण को ध्यान रखते हुए भोपाल मेट्रो रेल में अत्याधुनिक स्टेशन, आटोमेटिक फेर कलेक्शन, लिफ्ट, एसकेलेटर के न रेटरो रेल का संचालन वर्ष 2023 तक शुरू हो जाएगा, जिससे लगभग स्टेशन, आटोमेटिक फेर के निजात मिलेगी।